Hello guys, welcome to my channel Indian flavour feast. तो आज जो आप ये रेसिपी देख रहे हैं, इसका एक्चुअल नाम मैंने ही रखा है। इसका नाम है Malai Mustard Chicken. तो चलिए देख लेते हैं इसका रेसिपी। तो ये chicken ले लिया है मैंने 400-500 ग्राम और चार बड़े बड़े ऑनियन, चिली और ये ले लिया कोकोनट मिल्क, ये है गार्लिक, उसके बाद ले लिया है पॉपी सीड जो पोस्त का दाना बोलते हैं, और ये है सरसों का दाना मीन्स मस्टर्ड सीड, और ये नमक। चले एक बार एक बार करके सब मसाले हम यहाँ पेस्ट कर लेते हैं। तो चिली मैंने डाल दिया, चिली का क्वालिटी अच्छा नहीं है, कोरोना के वजह से कुछ सब्जी नहीं मिल रहा है वेस्ट बंगाल में। और ये है ऑनियन, और मैंने गार्लिक डाल दिया, और नेक्स्ट सरसों का दाना मीन्स मस्टर्ड सीड, उसके बाद हम डालेंगे पॉपी सीड। चलिए अब मैजिक करते हैं। तो हम मैजिक से ये पेस्ट कर लेंगे। यस, हो गया पेस्ट। चलिए अब ये पेस्ट हम डालते हैं अपने chicken को। अच्छे से नमक मिला देते हैं पहले, फिर हम लेंगे वो जो पेस्ट हमने बनाया था वो chicken में अच्छे से डालिए। फिर उसे कोट करने के लिए थोड़ा ऑयल भी लगेगा, थोड़ा मस्टर्ड ऑयल मैंने लिया है, इस रेसिपी के साथ मस्टर्ड ऑयल ही चलेगा। तो अच्छे से मैं मैरिनेट कर दूँ। इस मैरिनेट करके आपको ये आ, एक घंटा रखना पड़ेगा, because flavour chicken के अंदर चला जाएगा अच्छे से। मैंने पैन गरम कर लिया, उसके ऊपर मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। और किसी ऑयल में ये cooking अच्छा नहीं होता है, मस्टर्ड ऑयल में इसका टेस्ट निकलता है। फिर मैं यहाँ पे ऑनियन दे दी, ऑनियन छोटा ऑनियन दो पीस, बड़ा ऑनियन वन पीस आप यूज़ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सॉल्ट, और इसे अच्छे से फ्राई करना होगा सॉल्ट दे के। उसके बाद मैं एक टीस्पून शुगर, तो शुगर देने से फ्लेवर अच्छा होता है, cooking प्रोसेस भी जल्दी हो जाता है, ब्राउन कलर आ जाता है अच्छे से। और देख रहे हैं अब ब्राउन कलर आ गया है, ये तेल भी छूटने लगा है अच्छे से। तो मैं अब वन आवर के लिए जो मैरिनेट करने को दी थी जो chicken, वो मैं chicken अब मसाले के साथ पोर कर देती हूँ यहाँ पे। अब ये अच्छे से हमें मिलाना होगा, अच्छे से इसे दो तीन मिनट और पाँच मिनट मैक्सिमम आपको ये अच्छे से फ्राई टाइप करना होगा।
मीडियम आँच में ही कर रहा और मैं इसे कवर कर दूँ। मैं बाहर कुछ दिखा रही हूँ आपको, बारिश हो रही है बाहर पे, तो अच्छा वेदर है। तो फिर कुकिंग मैंने फाइव मिनट्स के बाद ये ओपन किया है। अच्छे से ये घुल गया है, पूरा मसाला भी फ्राई हो गया है, स्मेल भी अच्छी आ रही है। तो मैं इस वक्त ऐड करूँगी कोकोनट मिल्क। मुंह में पानी आ रहा है इसके फ्लेवर से। तो कोकोनट मिल्क दे दिया है मैंने, तो अच्छे से ये फिर मिला देती हूँ। तो ये अच्छे से आप मिला दीजिए। अब मैं यहाँ थोड़ा सा और शुगर डाल देती हूँ, थोड़ा हाफ एन स्पून। आप नहीं भी डाल सकते जो लोग कम स्वीट खाते हैं, मुझे तो स्वीट ज़्यादा ही पसंद है। तो ये पानी है, एक्चुअली ये मेरी मम्मी ने मुझे वेस्ट करना कम सिखाया है। तो मसाला जिसमें मैंने पीसा था वो मिक्सी में थोड़ा पानी डाल दिया, तो वो मसाले वाली पानी इसमें पोर कर दिया। और आप ये स्टीम करने के लिए ट्वेंटी मिनट तक ये स्टीम में ही ऐसे ही रहा, कम पानी में हो गया है। अब मैं इसे पोर करूँगी। सो, मेरी dish malai mustard chicken ready हो गई है। मैं इसे गार्निश कर रही हूँ थोड़े कोकोनट मिल्क के साथ और ऊपर मैं दे रही हूँ कोरिएंडर लीव्स। और मैंने दिया है थोड़ा, मैंने कोकोनट काट के रखा था तो थोड़ा सजा देती हूँ कोकोनट से। ये घर में आप बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ये डिश। और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए और देखते रहे मेरे channel Indian flavour fest. Till now, bye.